नमस्कार समिधान लाइब में आपका स्वागत हैं दिल्ली में चल रहा किसानों का आंदूलन आज देश भर में राज़ी की अपना काम कर रही है और समाज अपना काम कर रहा है ये कहा जा रहा है कि मदप्रदेश, गुजरात, राजिस्थान, महराष्ट के किसान क्यों नहीं दिल्ली में पहुँचे हैं प्रदर्शन किये हैं तो आज हम मदप्रदेश से जो दिल्ली में प्रदर्शन करने साथ ही गये हैं जो जट्था गया था उसमें से कुछ साथी कल रात को मध्रदेश बापस लोटाए हैं उनी मैंसे हमारे बीच में है कॉमरेड पहलाद बैरागी जी बैरागी जी किसान सभा के महासचिव है मध्रदेश के और हमारे साथ में ट्रेड यूनियन के प्रतिनी जी के तौर पर जो कार्यवागर अध्यक्ष है एटक के रूप सींग चौहान जी है हम इन दोनों से जानने की कोशिश करेंगे कि इस समय दिल्ली के हालात क्या है और दिल्ली में जो बांकी देश है बहां से किस तरह का सपोर्ट हासिल हो रहा है किसान अनुलन को और आगे की रणनीती क्या है बैयागी जी सबसे पहले मैं आपसे जाना चाहूंगा कि मद्धि प्रदेश से जठ्था कब चला था और इसे किस तरह की तक्रीबों का सामना करना पड़ा और वश्ने में दिल्ली क्या दिप्रदेश का जठ्था 24 नमंबर को बढ़वानी इंदोर से चालू हुआ था देवास, साजापूर, मक्सी, सारंगपूर, व्यावरा से होते हुए हम च्याम को साथ बजे के करीब गुना पहुँचे थे गुना में हमारा रातरी विश्राम्था और सभा थे गुना पहुचने के बाद जब अगली सुवे 25 तारिक को हम लोग गुना से बढ़के सिवपूरी गाए, सिवपूरी में सभा थी सभा के बाद गांधी जी का जो इस मरक इस्तल है उस पे उस्वा अर्पित करके जैसे ही जथ्था आगे बढ़ा तो गवालियर में रानी लेचमी भाई की समाधी पर फूल एर्पन करने के बाद एक सभा हुई सभा के बाद हम भिंड मूले नामें कारिकरम करते हुए जैसे ही रातिरी गिस्राम तो हमारा पलबल में होना था लेकिन राजिस्तान और उत्तर प्रिदेश की बाड़र पर जैसे ही हम पूंचे दोल्पूर के बाद तो उत्तर प्रिदेश की सीमा पर जबर जस्त पुलिस बत्यनाग था और इस कदर था उत्तर प्रिदेश पुलिस का भुजून देखने लायक था कि किसी डाकूँ पर आकर्मन करने की इस्तिती में जैसे ही हमारी गारी बेरियल पर पहुँची उन्होंने गारियों को देखते ही उनके पास नंबर से अटेक करा पूरे जथे की गारीयों को उन्होंने रोका जब हमने उन से मालूम करा कर दवर आके इसा कि किसी भी आलिक में अंडोलन कारीयों की शीनम जट्थे में जो मद्दिप्रदेश किसान समन्वे संगार समीती के सदस्थे उस ताइम जट्थे में मेघत पाटकर जी थी ती मनेश शरीवास्ताओं थे राहूल राज थे और बाकि हमारे कि त्नी लोगों करीब करीब हूंने काफी जिद्दम जहत के बारधम लोग को यू पी में नी जाने दिये तो हम नेशनल ही एक चांसर्थ के लिए कपी पुलिस के दबाव में आई नहीं यह इस्तिति निर्वत हो गई कि उस ब्रीज के ऊपर जहुलपुर के बाद जो पारवती ब्रीज है उस पर ना तो कोई पीने का पानी का साधन था आज पास कोई होटल थी हम लोगों ने वहाँ पर जाम किया जाम करने में पुलिस ने काफी हम पर कुरूरता पुर्वा काक्रमन करने की कोशिस करी लेकिन हम उसे दबे ने जब जाम किया तो रात के देड़ दो बज़े के करीब मोसम ने एकदम बदली और उसरोच पानी भी गिरने लगा अच्छा लेकिन इतने भी जथा में अंदुलन कारी साथी थे बारिस और इस थेंड के मोसम में में मेदान में डेटेर आए करी परी 35 किलोमेटर का जाम भी लगा दोनों तरफ दोनों तरफ उत्तर प्रदेश आगरा के एस्पी कल अंटर प्रदेश की सीमा का से है ओफ ऑ राधा की का से रात के 2.30 बजे के करीब से मंकन होने के बाद जब हमें ये मालूं पड़ा के हाँसा उत्तर प्रदेश की सीमा है कि तो हम फिट के करीब quartz और राच की सीमा में हमने धने पेटे रहे जैंभी आसमेग मैं करने के श्रा लेकिन राजिस्तान कुलिस का काफी हद तक आंदोलनकारियों के साथ सेहन बूती पूलबक रभगया था जब सुबह हुआ तो जो ग्राइब सब्सक्राइब के लोग भी पहुंचे आंदोलनकारियों का सपोर्ट करने लगे जो सर्पज बगयरा थे वो भी मदद पहुंचाने लगे धिरे-धिरे फिर धोल कुर्टे जो विधायक थे रोहित वोरा वो भी धरना इस्तल पर आए धरना इस्तल पर आने के बाद उन्होंने कुछ सबूल अंदोलनकारियों के लिए पानी बगयरा रासन का इंतिजाम पर आया च्याम को उन्होंने विष्टर बगयरा की बेवस्ता करी लेकिन जो ग्रामिन किसांथ है वो पाप्ती उत्साह बर्दित थे अंदोलनकारियों थे वो हर इस्तिति में सपोर्ट कर रहा थे लेकिन फिर भी बीज बीज में उत्तर प्रदेश कुलिस अंदोलनकारियों को डबाने के लिए 100-200 कुलिस गनवेनों को लाके बार बार राजस्तान की सीमा में वो प्रदेश करके नहीं अंदोलनकारियों को डराने धमकाने की कोशिस कर रहा थे उस्तिति में हमने भी फिर म बना लिया था कि जैसे ही राजस्तान की सीमा में उत्तर प्रदेश पुलिस आती तो हम उनको ख़दर देते थे कि उत्तर प्रदेश पुलिस मुर्दाबाद योगी मोदी की ताना साही मुर्दाबाद तो लगाते रहे हैं उनकी हिम्मत ने हुई जब 26 के चाहूं को पांच बजे उपर से उनको आदेश मिला कि आप लोग प्रवेश कर सकते हैं उत्तर प्रदेश की सीमा फिर हम लोग उत्तर प्रदेश की सीमा में जथ्था लेके गए रात को करीब तीन बजे के करीब निरंकारी मेदान हम पहुंचे हैं और करीब करीब निरंकारी मेदान में मति प्रदेश का ही जथ्था पहला था कि जो निरंकारी मेदान में पहुंचा और निरंकारी मेदान एक एसी जगह है कि उस मेदान को देखके मेरा दिमाग और दिल खुद भिर्मी तो चक्रा रहा है मैं उससे मेरे गिए लगता के राम Lisa मेदान और दसेरा मेदान की जो मोति सब्रमाले केंसिल करी और निरंकारी में चुना निरंकारी मेदान एक तो पूरा जंगल में जंगल के बाद उसकी इस्तिती ऑक तलाव कि आइक चारों तरफ से उंचाई है उसमें जिल्टाइट में वो मैदान है और उससे ये मेरो को साथ जाहिल होता कि मूती और अमिस साथी जोड़ी अगर किसान आंतुलनकारी वहाफर इखटे हो जो बार-बार ये चेनल के निरंकार मैदान में आईए और हम चर्चा करेंगे तो ये सबसे बड़ा जो इनके तीन कानून है उसमें निमतन समर्थन मूल एक बहुत चीज है कि उसमें अब तक इन अध्यादेशों में मोटी सरकार को इस पश्ट निकट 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 दे पा रही है कि हम समर्थन मूल रखेंगे और ये गोल जबाब तो कि सअनों को दे रहे हैं कोई निकीज बर्तमान में ये श्तिती है कि जो 16 जिंसों को सब्सक्राइए श्याञा ति कोई साकानून मूदी लेकिन मक्का का समर्थन मूल्य है 1850 रुपे फुंट है लेकिन भारत सरकार और मत्य प्रदेश सरकार ने समर्थन मूल्य पे मक्का खरीदने का कोई सेंट्रेल अभी तक लागू निकारा जैसे पिछले सीजन में मूं का समर्थन हुआ इस कानुन से चार है ऊचीय का जब हैに ऑपिखनों है कि मंदियों को खत्म करने की मंदी माव्म हलेक्टि रागवन हिए एक उयुक्त म कर देंगे तो जो देशी वर विदेशी पुझी पती बाजार में खरीदेंगे तो एक तो लेस्क की कोई गारंटी नहीं है वो किस भाव में खरीदेंगे दूसरा आज मंदी कंग में अगर किसां का गल्दा निलाम होता है यहां जाए वो समर्थर मूल के निलाव नहीं हुगा लेकिन उसकी यह गारंटी है कि एक मंदी सब बोर्ड होता है किसां का पेसे को भुगतान अगर नहीं हुगा तो वो मंदी सचीब को बोलेगा मंदी सचीब उसका फेसला करेगी तीन दिन के भीतर किसां को पैसे दिलाए जाए इस नहीं एक्टर में सबसे बड़ी विड़ना क्या है कि सरकार का कोई नियंतर नहीं होगा किसां का गल्ला जो यह कह रहा है कि मंदी गेट के भार या खेट गाउं में खरीदा जाए जिस भी कंपनी ने करना खरीदा और किसां के उपज का भुकतान नहीं हुगा तो उसको HDM को अबेदर करना पड़ेगा उसकी वेलिदीटी उनने साठी दिन रखी है अगर HDM से किसां संतुष्ट नहीं होगा तो कलेक्टर के पास जाना पड़ेगा उसका इनोंने 6 महीने का टाइब रखा जब आज की वर्तमाल इस्तिति में HDM और कलेक्टर किसांगों के छ सबसे बड़ी विडवना तो महां किसानों के लिए फासे का फंदा खड़ा हुआ जब देश में हर साथ में एक किसान आत्म हत्या करता है और जब उसके उपच्का उसे भुक्तान नहीं होगा तो आत्म हत्या की जरह कितने बड़ेगी कल्पना कर सकते हैं अभी निरंकाई म मेदान में करीब करीब बाकी लोग तो राजिस्तान बाडर वुट्वा बाडर और उत्राखंट की बाडर पिकिसान रटे होगे लिए निरंकारी मेदान में रिस्टाइं करीब 10-15,000 किसान मुझूद्धे और किसानों का आना क्रम चैलू था यह कहां कहां की किसान है कुछ पंजाब के भी है, उत्तर प्रदेश के हैं, महराष्ट के हैं, कुछ गुजराथ के हैं, करनाटका के भी साथी और मद्धे प्रदेश के हैं करनाटक के कुछ साथी अभी बीच में लौट गए हैं और आज भी संब्धा कुछ आने वाले हैं, तो यह आना जाना वहां पर निरंकारी मेदान में जाली है, या जो निरंकारी मेदान का कहा गया है अभी किसान समयनल समीथी की ओर से, कि वहां नहीं जाएंगे, तो वहां किसान संब्धे समीथी भी जो बोल रही है, बहुत सही है, बाकि अगर केंद्र सरकार को चर्चा करना है, तो जहां जादे ताजात में किसान डटे हुए हैं और निरंकारी मेदान में आने का मना कर रहा है, तो सरकार को उनी जगाओं पर जाके चर्चा करना चाहिए, और न विश्चाना मालना है चर्टा बाड़ाइड को होना चाहिए निरंकारी मेदान कर नहीं के इंद्धे सरकार की सुवीधा यह है कि उस मेदान को चारों तरफ तरह पुलिस और से हैजेक कर रखा है तो वहां पर सरकार की तरफ से मिल रहे हैं कि इंजर सरकार की तरफ से कोई सबूलियत नहीं तो यह बहुत महत्मुं जानकारी दी आपने एक तरह से पुरा हाल विश्य बताया कि कैसे कैसी लोग गई और वहां पर उनको क्या समस्यां आई हैं निरंकारी मैदान की अभी क्यारिस्तिती हैं दिल्ली के बांकी पांचों जो बॉर्डर है खरीदावाद का बॉर्डर है सौनीबद का बॉर्डर है गाजियावाद का बॉर्डर है तीखरी बॉर्डर है और सिंदु बॉर्डर है इन पांचों जगों पर अभी बड़ी संख् जो ट्रेड उनियनों का और इंडिया उनिकेशन है उसमें किस तहीं की वार्ची चल रही है और आगे इस आंदोलन को ले जाने में ट्रेड उनियन की क्या दूमिका देखते हैं अगर आप ट्रेड उनियन की बार करें तो 26 तारीक अरताल दो मुद्दों परती है अगर जो किसानों पर आंदोलन की इसान ही डिमांड हमारी नहीं थी दिमांड हमादी की जिए उसमें लेकिन अरताल तोटल तो लोगी उसके दूर मुद्दे थे मुखम लुक वाकती कि मद्दो रुक्त रोनों को दरवाका पर जार मिलना चाहिए सरकार ने जो अभी पजवर्दन किया है चाहे वो किसानों के लिए हो या तिमांड हमारी नहीं को बूलने की कि यहां अवश्क का कम है तो इसलिए है कि सरकार खुद कह रही है कि हां नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा लेकिन वावश्यूरिस के अगर आप पूरे इलाके में देखें तो जब एनस्पी खतम हो जाएगा तो क्या होगा हर आदमी आता है हर किसान जो समझदार है वो समझ रहा कि यह सरकार आप एक बात है माझेजिए कि आने वाले कल में ट्रेड़ून अंदुरन अभी पड़े कि निश्चित तोर पर किसानों के साथ ट्रेड़ून जाएगा लेकिन किसान तक जाएगी यह अभी कहा निया सकता है और अभी आलें के लिविल पर साइफ किसान संग्षन और ट्रेड़ून में जाएगा हूँ कि अभी जो हालात हैं इन सरकार मानने को तयार नहीं है और MSP को पुरानी वरस्था को लागून नहीं किया जाता है तब तक वहां से नहीं आटेंगे और कानुन अभी आपस लिया जाता है आगे की रड़नीती किसान समय बर समयंती कि क्या है और किम्निकेशन किस तरह से हो रहा है क्योंकि ये पांच जगह पर किसान बटे हुए ह क्या इनकी एक साथ बेढ़ा किसी जगह प्रोवती है या फिर तक्नीकी तरीके से कोई बादशीट हो रहे हैं अगर क्या प्लान रहे हैं अपरीका जो हाला थे केंद्र सरकार अपने हट अपने हट धर्मियों हिटलर साही पर बरकरार है लेकिन यह तीन कानूनों को लेकर कानूनों को बापिस नहीं लेती है और सरकार सही डंग से अगर किसानों से बात नहीं करेगी तो आने वाले टाइम में दिली तो घेड़ रखी लेकिन दिली में भी किसान उपर अंदोलन करेंगे और देश की धर राइधानी और दिले कज़बों में यह अंदोलन एक कि यह करते आए वो कता ही करना चाहिए जैसे 2013 भूमी अधिगरेन विल था इन्होंने बादा करा था कि अगर हम सत्ता में आये तो सो दिन के अंदर स्वामिनाथन आयो कि सेपारिस के अनुसार समर्थन मूली घोसित करेंगे भूमी अधिगरेन विल 2013 हम लाबू करेंगे ले सत्ता में आने के बाद ना तो इन्होंने निन्तन समर्थन मूली स्वामिनाथन आयोक कि सेपारिस के अनुसार लागू करा वलकि उसके खिलाप में इन्होंने सुप्रीम कोड में हल्प ना मादीया क्या स्वामिनाथन आयोक के हिसाब Saison si bei S上ud करेंगे तो देश में म्ह भड दूसरा इनोंने जूर भूमी अधिगरण बिल जिसके अध्यक्षा खुद सुस्मस हो राई थी मनमुहुन सिंग सरकार के टाइम में लेकिन सत्ता में आने के बाद उस भूमी अधिगरण बिल को इनोंने पल्टा उस देश के किसान जब लड़े तो इनको कानिंग वापिस ल अब इसमें जो सरकार धोका दे रही किसानों को और तीन काले कानून लेके आई ये किसान विरोजी इसमें कि सरकार को हटना पड़ेगा और आने वाले टाइम में अगर सरकार नहीं हटी तो सरकार को गद्धी भी छोड़ना पड़ेगी क्योंकि ये लड़ाई आज देश का किसान आरपार की लड़ाई लड़ने की स्तिती में है बहुत बहुत शुप्रिया यह थे कॉमरेट वेरागी और कॉमरेट चोहान देश का किसान आरपार की लड़ाई और एक निनायक लड़ाई लड़ा रहा है 2015 में एक लड़ाई जीत चुका है बने रही है समिधान लाइट के साथ अगर आपके पास भी इस आंदूलन से जुड़ी या आंदूलन से जुड़ी कोई खवर है तो वो हमें नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लेज सकते हैं जो मेल आइडी लिया है उस पर मेल आइडी पर लेज सकते हैं बगल बुब जुब याइडी लेज सकते हैं